दोस्तों, आप लोगों में से कुछ लोगों ने हमसे पूछा है कि 70 के तक का पीसी हमको चाहिए, बिल्ड करें या प्री बिल्ड ले लें। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग प्री बिल्ड पीसी के बारे में बात करेंगे जो 70,000 के आसपास में आएगा, लेकिन ये बिल्कुल वैल्यू फॉर मनी है। इस प्राइस के अंदर ये जो पीसी है आप बिल्कुल बेहिचक होकर के ले सकते हैं। और ये Lenovo की तरफ से आने वाला पीसी है जो है Lenovo IdeaCentre Gaming 5 desktop PC, और ये बहुत ही कमाल का पीसी होने वाला है। अलग-अलग कॉन्फ़िगरेशन में मिलते हैं। एक कॉन्फ़िगरेशन में ऑलरेडी पहले ही वीडियो दे रखा हूं, वो 55,000 के आसपास में है। अगर 55,000 के आसपास अगर आपका बजट बनता है 50 से 55,000 का, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। अगर 70 तक पहुंचते हैं तो ये आपको जो है पीसी मिल जाएगा, जिसके अंदर ग्राफिक कार्ड बहुत ही लाजवाब आपको मिलने वाला है। बाकी स्पेसिफिकेशंस भी इसके बहुत ही लाजवाब होने वाले हैं। समझेंगे प्रॉपर तरीके से, डिटेल्स में जानेंगे इसके बारे में, ताकि दूसरी कोई और वीडियो आपको देखने की जरूरत ना पड़े। किन लोगों को बाय करना चाहिए, क्या-क्या काम कर सकते हैं, क्या इसके अंदर अच्छा है, क्या बुरा है, हर चीज के बारे में डिटेल्स में जानेंगे। बस एक बार समय निकाल करके ये वीडियो पूरी देख लें। वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक भी कर दिया करें, हमारा हौसला बढ़ता है। मित्रों के साथ शेयर भी करते रहें ताकि सभी लोगों की जरूरतें पूरी होती रहें। आइए दोस्तों, आगे हम लोग बात करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे इसके स्पेसिफिकेशंस के बारे में। सबसे पहले हम बात करते हैं प्रोसेसर। इसके अंदर जो प्रोसेसर लगा हुआ है, चूंकि 70,000 के आसपास ही है, तो उस प्राइस के हिसाब से ये प्रोसेसर बहुत अच्छा है। AMD Ryzen 5 का 5600G प्रोसेसर इसके अंदर लगा हुआ है, जिसकी स्पीड की अगर बात करें तो बेस फ्रीक्वेंसी इसकी 3.9 गीगाहर्ट्ज है, मैक्स में 4.4 गीगाहर्ट्ज तक जाता है। 6 कोर 12 थ्रेड्स का प्रोसेसर है, 16 MB कैच के साथ में आता है। मिला जुला करके जितने में भी है इस प्राइस के अंदर आने वाला, या इस ग्राफिक कार्ड के साथ में जो ग्राफिक कार्ड की हम बात करने वाले हैं उसके साथ में इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही धांसू बनता है। बाकी रैम की बात करें तो इसके अंदर 60 GB D D R four बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज वाली एक रैम लगी हुई है। एक और बढ़ा करके बत्तीस जीबी तक कर सकते हैं, इसको बत्तीस जीबी तक ही एक्सपेंड कर सकते हैं। बत्तीस जीबी बहुत है, इससे ऊपर की इस पीसी के अंदर जरूरत भी नहीं पड़ने वाली है। बाकी स्टोरेज की अगर हम बात करें तो इसके अंदर पांच सौ बारह जीबी का एसएसडी लगा हुआ है, जिसको आप टू टीबी तक एक्सपेंड कर सकते हैं, और साथ में आप जो है दो हार्ड ड्राइव भी लगा सकते हैं, वो भी एक बहुत अच्छा अपग्रेडेशन है। बाकी कनेक्टिविटी की बात करें तो वाईफाई 5 और ब्लूटूथ 5.0 के साथ में यह आता है। कनेक्टिविटी भी अभी फिलहाल ठीक ठाक है, जितने भी डिवाइसेस हैं उन सबको सपोर्ट करने वाला है। मेन ग्राफिक कार्ड की बात करते हैं तो इसके अंदर जो ग्राफिक कार्ड लगा हुआ है वो RTX 3060 बारह जीबी ट्वेल्व जीबी का G D D R six लगा हुआ है, जिस पर बहुत सारे गेम्स को जो है आप हाई सेटिंग में एंजॉय कर सकते हैं। इस ग्राफिक कार्ड का जो कूडा कोर है वो तीन हजार पांच सौ चौरासी है, जिसकी बूस्ट क्लॉक फ्रीक्वेंसी जो है 1.78 गीगाहर्ट्ज है। तो ये जो ग्राफिक कार्ड है ये हमारे यहाँ यूज हो रहा है, मेरा लड़का यूज करता है, बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस ये देता है।
बाकी अगर हम ऑपरेटिंग सिस्टम सॉफ्टवेयर की बात करें तो इसके अंदर विंडोज 11 होम आपको देखने को मिल रहा है लाइफ टाइम के लिए। बाकी फ्रंट इनपुट आउटपुट की बात करें तो उस पहले फ्रंट की बात कर लेते हैं। तो फ्रंट के अंदर आपको मिल जाता है एक यूएसबी टाइप ए 3.2 जेन 1 का मिल रहा है और एक यूएसबी टाइप ए 3.2 जेन 2 का मिल रहा है हाई स्पीड वाली, और एक यूएसबी टाइप सी 3.2 जेन 1 का मिल रहा है जो डाटा को ट्रांसफर करेगा या फिर पीडी चार्जिंग वगैरह के लिए आप उसको यूज कर सकते हैं। बाकी एक जो है हेडफोन माइक कॉम्बो जैक देखने को मिल रहा है और एक एसडी कार्ड रीडर देखने को मिल रहा है। तो ये तो फ्रंट पे है। अगर हम रियर में देखें तो रियर के अंदर एक HDMI 1.4 मिल रहा है, एक वीजीए पोर्ट देखने को मिल रहा है और चार यूएसबी टाइप ए 3.2 मिल रहा है और एक इथरनेट पोर्ट और एक जो है ऑडियो आउटपुट कॉम्बो जैक देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से जो है आप इसके अंदर देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे पोर्ट आपको इसके अंदर मिल जा रहा है, जिसकी जरूरत है आपको मिल जा रहा है। बाकी अगर मदरबोर्ड पर हम आउटपुट की बात करें तो सिर्फ दो ही डिस्प्ले को आउट कर रहा है। बाकी ग्राफिक कार्ड पे आउटपुट की बात करें तो उसके अंदर चार आपको मिल रहा है, एक जो है HDMI मिल रहा है और तीन जो है डीपी पोर्ट मिल रहा है, यानी डिस्प्ले पोर्ट मिल रहा है। चार डिस्प्ले को आप कनेक्ट करके एक साथ आप ट्रेडिंग वगैरह कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे से आप इसको यूज करके मल्टीपल मॉनिटर को कनेक्ट करके आप वीडियो एडिटिंग में यूज कर सकते हैं। जहां भी आपको जरूरत महसूस होती है वहां से आप उसको यूज करके आप उस काम को बड़े ही आसानी से कर सकते हैं। बाकी पावर वगैरह सेक्शन की अगर हम बात करें तो इसके अंदर 380 वाट की जो है पावर सप्लाई लगी हुई है, थोड़ी सी कम नजर आती है लेकिन ये ब्रांडेड है, कंपनी अपने हिसाब से यूज करती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि कंपनी इसका दावा करती है कि 90% तक जो है ये कैपेबल है, यानी कहने का मतलब 380 वाट का 90% तक लोड दे सकते हैं, बाकियों में 60% के 70% के आसपास लोड दे पाते हैं। ये एक बहुत बड़ी बात है। उस कंडीशन में अगर देखा जाए तो 380 वाट बहुत होता है। एक इसके अंदर जो है रियर फैन मिलेगा और एक जो है फ्रंट के अंदर फैन देखने को मिलेगा। बाकी ऑप्टिमाइज गेम प्ले के लिए इसके अंदर जो है 3 परफॉर्मेंस मोड मिलता है, जिसके अंदर एक जो है बैलेंस मोड मिल रहा है, एक क्वाइट मोड और एक जो है परफॉर्मेंस मोड मिल रहा है। जैसी आपकी जरूरत हो उस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं। बाकी बॉक्स के अंदर आपको मिलने वाला है यूएसबी वायर्ड वाला जो है कीबोर्ड माउस मिलेगा, पावर केबल मिलेगा और उसके साथ में एक यूजर मैनुअल आपको देखने को मिलेगा। एक शायद डिस्प्ले के लिए भी एक केबल मिलेगा, चाहे वो HDMI मिले या फिर जो है डीपी केबल मिल सकता है। बाकी वारंटी की बात करें तो 3 ईयर की वारंटी इसके अंदर आपको देखने को मिलती है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। बहुत ही बेहतरीन इंफॉर्मेशन मिलने वाली है, पूरी डिटेल्स में समझ रहे हैं, बस एक बार टाइम निकाल करके इस वीडियो को देख लें, इसके बाद कोई दूसरी वीडियो आपको देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आइए अब हम बात करते हैं कि इस पर क्या-क्या काम कर सकते हैं, किस लेवल से हम इस पर काम कर सकते हैं, किन-किन लोगों को लेना चाहिए। सबसे पहले हम बात करते हैं gaming की। तो इस पीसी के अंदर जो है पावरफुल प्रोसेसर के साथ में ही पावरफुल डेडिकेटेड ग्राफिक कार्ड भी, यानी कि जो NVIDIA GeForce का RTX 3060 12 जीबी का लगा हुआ है, जिसके वजह से इस पीसी पर हैवी gaming कर सकते हैं, जैसे Cyberpunk, Valorant, the Witcher 3, the Hunter Call of the World, इन सभी गेम्स को जो है हाई सेटिंग पर आप खेल सकते हैं। GTA 5 वगैरह हाई सेटिंग पर खेल सकते हैं, बिल्कुल भी आपको दिक्कत आने वाली नहीं है। बाकी वीडियो एडिटिंग की अगर हम बात करें तो AMD Ryzen 5 5600G processor पर आप प्रीमियर प्रो जैसे एडिटिंग सॉफ्टवेयर पर जो है फुल एचडी में लॉन्ग वीडियो को एडिट कर सकते हैं। 4K में यूट्यूब वीडियो 5 से 10 मिनट 15 मिनट की होती है तो उसको भी आप आराम से एडिट कर पाएंगे। वीडियो रेंडरिंग में बहुत ही फास्ट होने वाला है क्योंकि इस पीसी के अंदर जो है पावरफुल डेडिकेटेड ग्राफिक जो लगा हुआ है RTX 3060 12 GB का, ये बहुत ही ज्यादा रेंडरिंग में हेल्प करने वाला है। हमारे यहाँ लगा हुआ है, बहुत ही मजा आता है रेंडरिंग के दौरान। बाकी एडोब आफ्टर इफेक्ट भी इसके अंदर बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस देने वाला है। बाकी मैरिज वीडियो एडिटिंग यानी एडीएस चलाना चाहते हैं तो भी यह पीसी आपके लिए बेस्ट रहने वाला है। बाकी स्टूडेंट एंड स्टॉक मार्केटिंग के लिए अगर हम बात करें, अगर आप स्टूडेंट हैं जिस पर आप कोडिंग प्रोग्रामिंग करना चाहते हैं, ऑटो कैड सीखना चाहते हैं, हैवी ग्राफिक कार्ड डिजाइन करना चाहते हैं, स्टॉक ट्रेडिंग के लिए 1 से 4 मॉनिटर को कनेक्ट करना चाहते हैं, तो भी यह पीसी आपके लिए परफेक्ट रहने वाला है क्योंकि gaming भी आप इस पर बेहतर ढंग से कर पाएंगे। ऑफिस वर्क की अगर हम बात करें तो ऑफिस वर्क के लिए जो है हैवी पीसी की आवश्यकता नहीं होती है। फिर भी अगर ऑफिस में ग्राफिक डिजाइनिंग वर्क है या किसी सॉफ्टवेयर पर हैवी वर्क होता है तो इस पीसी को आप बिल्कुल भी बाय कर सकते हैं। बाकी शॉप है आपकी, ग्राफिक डिजाइनिंग वगैरह करते हैं, मार्केट में शॉप है जिस पर आप किसी भी तरीके का वर्क करना चाहते हैं, डिजिटल स्टूडियो, फोटो प्रोसेसिंग वगैरह के लिए फोटोशॉप चलाना चाहते हैं, ग्राफिक डिजाइनिंग के लिए आप कोरल ड्रॉ वगैरह चलाना चाहते हैं, बैनर पोस्टर वगैरह डिजाइन करना चाहते हैं, तो यह पीसी बिल्कुल भी आपके लिए परफेक्ट रहने वाला है। अब हम बात करते हैं प्रोज एंड कॉन्स की कि क्या अच्छा है और क्या बुरा है। तो यह पीसी बहुत ही कंपैक्ट और खूबसूरत है, ये लोगों को बहुत ही ज्यादा पसंद आता है। अपग्रेड करने के भरपूर भी इसके अंदर विकल्प मिलता है। एम डॉट टू एस एस डी को जो है टू टीबी के साथ में अपग्रेड कर सकते हैं। मल्टीपल हार्ड ड्राइव इसके अंदर जो है अपग्रेड करने के आपको ऑप्शन मिलते हैं। बाकी चेसिस फैन होने के बावजूद भी यह बहुत ही साइलेंट पीसी है, आपको डिस्टर्ब करने वाला नहीं है। यह पीसी जो है रियली वैल्यू फॉर मनी है, आपके लिए बहुत अच्छा है, बिल्कुल भी इस बजट के अंदर आप इसको बाय कर सकते हैं। बाकी थोड़ा बड़ा कॉन्स की अगर हम बात करें कि क्या इसके अंदर अच्छा नहीं लगा, तो कंपैक्ट होने की वजह से हैवी वर्क में बॉडी इसकी थोड़ी हीट होती है, ये आपको पहले याद रखना होगा, लेकिन उससे आपको फर्क नहीं पड़ना चाहिए। इसके अंदर फैंस लगे हुए हैं, कंपनी उस हिसाब से बनाई हुई है, लेकिन थोड़ा सा हीट महसूस होता है। इस पीसी के चेचिस नॉर्मल लुक में ही है, कोई ज्यादा आरजीबी वगैरह नहीं लगा हुआ है, जिसकी वजह से भड़काऊ gaming का फील नहीं देता। एक नॉर्मल कंपैक्ट सा जो है प्रोफेशनल सा पीसी लगता है, जो टेबल पे रखा हुआ एक बहुत अच्छा सा दिखने वाला यह पीसी आपके लिए हो सकता है। तो इस तरीके से आप इसको यूज कर सकते हैं। अगर आपका यूजेज इस टाइप का है, आपकी पसंद इस टाइप का है, तो आप इसको बिल्कुल भी बाय कर सकते हैं। या पीसी की अगर हम प्राइस की बात करें तो इसके साथ में इसका प्राइस करीब करीब 70 से 75 हजार के बीच में, कई बार 70 से नीचे भी मिल रहा है, जिस जो कि इस वक्त जो है 70 से नीचे ही है। ये Amazon और Flipkart दोनों पर ही अवेलेबल है, जहां से आपको सूटेबल लगता है वहां से आप बाय कर सकते हैं। दोनों का ही लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। बाकी कीबोर्ड एंड माउस चाहिए, जैसा भी चाहिए, उसके लिए जो है मैंने वीडियो बना रखा है, चैनल पर आप देख सकते हैं और उसके हिसाब से आप बाय कर सकते हैं। बाकी मॉनिटर 22 इंच, 24 इंच, 27 इंच कौन सा आपके लिए परफेक्ट रहने वाला है उस पर भी मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखा है, वो वीडियो देख करके आप बाय कर सकते हैं। बाकी दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की तमाम वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस टाइप की तमाम वीडियोस लेकर के आता रहता हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकता है। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।